Patna समेत कई जिलों में उमस भरी गर्मी से लोग परेशान हैं। तीन चार जिलों को छोड़कर कहीं भी बारिश के आसार नहीं हैं। मानसून की टर्फ लाइन भी बिहार से काफी दूर होकर गुजर रही है, इसलिए सामान्य बारिश भी नहीं हो पा रही है। सामान्य से कम बारिश होने से किसान परेशान है। धान की रोपनी शुरू हो गई है। खेतों में पानी की जरूरत है। बारिश नहीं होने के कारण अन्य साधनों का सहारा लेना पड़ रहा है। इधर मौसम विभाग ने शुक्रवार को नालंदा, nawada, बक्सर और सीवान में बारिश का Alert जारी किया है। 31 जुलाई के बाद ही बिहार के कई भागों में भारी बारिश के आसार हैं। मौसम वैज्ञानिक की माने तो शुक्रवार को कई जिलों में बादल छाए रहेंगे। दक्षिण बिहार के कुछ जिलों में हवा चलने से तापमान में थोड़ी गिरावट जरूर आएगी। मौसम विभाग द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार 25 जुलाई तक बिहार के 36 जिलों में औसत से कम बारिश हुई है। प्रमुख जिलों सहरसा, समस्तीपुर और वैशाली में चौवन प्रतिशत सबसे कम बारिश हुई है। वहीं सारण में तिरपन, Patna में 48, रोहतास में सैंतालीस, भभुआ में छियालीस, मुजफ्फरपुर में 45 प्रतिशत कम बारिश हुई है। इसके अलावा अररिया में 15, कटिहार में 33, भागलपुर में उनतालीस, भोजपुर में सैंतीस, बक्सर में 27, गया में 23, गोपालगंज में 24 प्रतिशत कम बारिश हुई है। आपको बता दें कि सामान्य से कम बारिश होने से किसान परेशान है। धान की रोपनी शुरू हो गई है। खेतों में पानी की जरूरत है। बारिश नहीं होने के कारण अन्य साधनों का सहारा लेना पड़ रहा है। Patna समेत कई जिलों में उमस भरी गर्मी से लोग परेशान हैं। तीन चार जिलों को छोड़कर कहीं भी बारिश के आसार नहीं हैं। मानसून की टर्फ लाइन भी बिहार से काफी दूर होकर गुजर रही है, इसलिए सामान्य बारिश भी नहीं हो पा रही है। सामान्य से कम बारिश होने से किसान परेशान है। धान की रोपनी शुरू हो गई है। खेतों में पानी की जरूरत है। बारिश नहीं होने के कारण अन्य साधनों का सहारा लेना पड़ रहा है। इधर मौसम विभाग ने शुक्रवार को नालंदा, nawada, बक्सर और सीवान में बारिश का Alert जारी किया है। 31 जुलाई के बाद ही बिहार के कई भागों में भारी बारिश के आसार हैं। मौसम वैज्ञानिक की माने तो शुक्रवार को कई जिलों में बादल छाए रहेंगे। दक्षिण बिहार के कुछ जिलों में हवा चलने से तापमान में थोड़ी गिरावट जरूर आएगी। मौसम विभाग द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार 25 जुलाई तक बिहार के 36 जिलों में औसत से कम बारिश हुई है।
प्रमुख जिलों सहरसा, समस्तीपुर और वैशाली में चौवन प्रतिशत सबसे कम बारिश हुई है। वहीं सारण में तिरपन, Patna में 48, रोहतास में सैतालीस, भभुआ में छियालीस, मुजफ्फरपुर में 45 प्रतिशत कम बारिश हुई है। इसके अलावा अररिया में 15, कटिहार में 33, भागलपुर में उनतालीस, भोजपुर में सैंतीस, बक्सर में 27, गया में 23, गोपालगंज में 24 प्रतिशत कम बारिश हुई है। आपको बता दें कि सामान्य से कम बारिश होने से किसान परेशान है। धान की रोपनी शुरू हो गई है। खेतों में पानी की जरूरत है। बारिश नहीं होने के कारण अन्य साधनों का सहारा लेना पड़ रहा है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।